खिल्द हरेंच हम करेंगे द्रeq Demp 115 लाइच सेध Bent हम इसका में हर आट आज आस नो करेंगे जो द्रeêu अरे इसकी क्या किया डी वाइस है और सिविस्सेयर में किक्रिण स्विसेश है तो जो डै मिसी है डेमोक्रेसिवी अजसे जिसको डेवाइसीं की सब्याक है इसके लिए वोक्रेयों जिसको टेवाइस हैं जिसको टिवायस भी चाहते हैं जिससे जो डे डेमोक्रेसी ए जी इंस्टिशन प्रोपर वर्क कर दवाती हैские इसकी four devices में से first आती है लेंस जिमाई जो हमने अपने last session में किया था जिसको हम open assembly भी कहते हैं जिसमें लोग अगठे होते हैं और अपने decision खुद लेते हैं लेंस जिमाई जे हमने अपने last session में कर लिया था आज हम करेंगे referendum and other devices referendum जो सबसे important माना जाता है अगर हम कहते हैं draft democracy work कर लिया है draft democracy के लिए referendum कराया जाता है referendum होता क्या है कोई एक political matter की उपर जब लोगों से वर्ट कराई जाती है कि आप इसकी favor में हो जा इसके अंगेस्ट हो तो उसको हम referendum कहते हैं एक political matter है उस matter को लोगों को रैपर करना ही referendum कहलाता है तो जनरल वोट बाइ इलेक्टरोड मिन जो वोट देने का राइट रस्त्य है 18 years and अपक है on a single political matter तो इस तरह जो लोगों बोर्ट देती है उनके द्वारा ही decision लिया जाता है कि हमने कोई विल को approval दीनी है जै उसको approval नहीं दीनी है तो इसका मीनी क्या हो गया जब रिप्रेंटम कराया जाता है तो final authority हमारी legislative है, parliament है, ministers है इनके पास नहीं होती है तो final authority किसके पास होती है final authority to enact the law is vested to the people लोगों के पास ही होती है क्योंकि लोगी है जो अपना लोग खुद बनाती है तो final authority लोगों के पास है और इनके पास इतनी authority है कि वो किस्ती भी लोगों reject भी कर सकती है और approve भी कर सकती है जो bill already likes nature में पास हो चुकी है तो referendum के truth लोग अपनी wishes को represent करती है कि हम इसको मानता देती है जै नहीं देती है तो referendum सबसे important होता है जिसमें लोगों की राई ली जाती है तो जो स्वीजल अपनी referendum है इसकी कितनी types हैं तो types of referendum इसकी two types हैं एक होता है compulsory referendum एक होता है optional referendum compulsory referendum means referendum खराना ही पड़ेगा इसमें आपको option नहीं दी गई है अगर हमने constitutional amendment करनी है constitutional amendment के लिए compulsory referendum होता है in all cantons जितने भी cantons हैं उनमें approval लेनी चुरूरी है तब जाकर constitutional amendment की जा सकती है जब हमने constitutional amendment किया था मिस वीजलेंड की constitution amendment पर से ऐसे वो कैसी होती है तो total reason and partial reason जे देखा था कि इन दोनों में ही क्या किया जाता है जो referendum है इसको कराया जाता है total reason में तो JP provision है कि अगर total reason का proposal है लोगों के दोरा initiate किया जाता है और उसको कोई एक house क्या कर देता है reject कर दे और उसके बाद दुबारा से referendum होता है referendum में अगर लोगों ने approval दे दी वो चाते है total reason of constitution हो तो जो federal parliament है उसको इंडिजॉल्व कर दिया जाता है तो total reason में जै partial reason में भी referendum का दिवाना बहुत जुरूरी है उसकी बिना आप constitution में amendment नहीं कर सकते जो option referendum है जी compulsion नहीं है कि इस पर referendum होगा जै नहीं होगा अगर लोग demand करते हैं तब referendum कराया जा सकता है जैसी जो federal laws हैं, international laws हैं इंपर referendum कराया भी जा सकते हैं नहीं भी कराया जा सकता है कराया कब जा सकते हैं अगर 50,000 voters हैं और एट एंटन्स हैं वो demand करते हैं कि जो federal laws बनाए भी हैं इन पर referendum कराया जाए तब जाकर ही referendum होता है इसका मीनी क्या हो गया? अगर कोई will urgent भी है उगर उसको federal parliament पास कर देती है तो वो will one year के लिए ही valid होता है उसके time के बीच में आपको referendum कराना पड़ेगा otherwise वो will operate होना बन हो जाएगा after one year इसलिए जो optional referendum है जिसमें अगर waters and cantons demand करते हैं कभी referendum कराया जाता है next is provisions of referendum means cantons cantons में कौन कौन सी provisions हैं जे तो federal level पे था, central level पर था जो cantons है, cantons में भी three types से provisions की गई हैं अगर constitutional amendment है तो इसके लिए compulsory है सभी cantons में कि constitutional amendment के लिए आपको referendum कराना पड़ेगा अगर legislative based है इसके लिए compulsion भी है और optional भी है Compulsion क्या है? 10 full cantons में and 1 half cantons में Optional कितने cantons में है? 1 full cantons में and 1 half cantons में जो बागी है उन में क्या है? जिसमें क्या है? open assembly है और लोग खुद ही तो लोग पना रही है तो उसके लिए referendum की जुरूरत नहीं है next step is national build जो देश का budget होता है cantons में जितने भी budget होते है expenditure है उसके लिए referendum 16 cantons में compulsory है और optional कितने cantons में है 5 cantons में जो बागी 5 cantons रहे उन में length your mind की जो tradition है वो पर eval कर रही है इस तरह वहां पर इसकी combustion नहीं है तो जी हो गया referendum अब हम अपना next करते है initiatives initiatives का meaning क्या होता है जब लोग initiate करते है वो चाहते है जो low है low को change किया जाए low बनाया जाए लोग खुद ही चाहते है कि J-bill बनना जाए let's lady for success में लोगों ने खुद initiate लिया तो J-sweezer layer में 1892 में introduced किया गया था जे positive device है जिसमें लोग खुद initiate करते है legislation को means अगर मानलो उनोंने constitutional amendment करानी है चाहे daughterism है चाहे partial reason है लोग खुद भी initiate कर सकते है वो चाहते है कि इसमें change हो तो लोग J-bill पास कराने के लिए Parliament को care सकते है तो जो initiative कि द्वारा लिया गया लोगों के द्वारा लिया गया इसलिए इसको initiatives कहा जाता है अगर constitution की revision करानी है तो इसके लिए initiative कैसे होगा तो constitution में दो तरह की revision हो सकती है जै total और partial अगर constitution revision करानी है तो one leg Swiss water अपने sign करकर federal parliament को देती है सब जाकर initiative स्टार्ट हो जाता है और उसके बाद जो process है वो स्टार्ट हो जाएगी और फिर referendum के तुरू इसकी approval ली जाती है फिर जाकर इसको enforce किया जाता है जै तो constitution amendment के लिया हो गया अगर ordinary भी हो ordinary initiative भी लिया जा सकते है तो जो ordinary initiative है इसमें जो cantons के members है वो cantons के members vary करते है Canton to Canton किसी कैंटन में 3000 भी है किसी में 15,000 वाटर्स भी है अगर वो sign करकर देते है तब जाकर ordinary initiative है वो start हो सकता है तो जो initiative है इसकी forms कितनी है तो initiative की two forms है formulative initiative and unformulated initiative formulative का meaning हो गया कि उनों ने जो bill है उसको अच्छे से draft कर दिया तो वो क्या बन गया formulative and amendment draft in the form of complete bill तो complete bill की form में उनोंने draft कर दिया तो जे बन की formulated initiative जिसमें जो federal chancellor है उसको जे form of complete bill जो draft बनाया था वो दे रेती है तो federal chancellor है वो signature को verify करती है and उसके बाद जो technical aspects है वो देखते हैं उसके बाद वो parliament में बेजते हैं अगर दोनों houses में पास हो जाता है फिर referendum होता है और उसके बाद जाकर जो जे bill है वो पास हो जाता है और जो un formulated initiative होता है जिसमें क्या है simple proposal दिया गया लेकिन बिल्को ड्राफ्ट नहीं किया गया un formulated यह क्या होता है general proposal है जो laying down the principles of desired amendment वो चाहते हैं कि यह amendment होनी चाहिए इसके लिए एक proposal दिया जाता है तो यह proposal क्या होता है इस proposal बर जो parliament है वो bill को draft करती है draft करने के बाद अगर वो bill pass हो गया उसके बाद referendum होगा referendum के बाद वो amendment in post में आ जाती है तो इस तरह initiative में भी referendum कराया जाता है लोगों ने खुद initiative लेकर कोई नया law बनाया जा पुरानी law को revise किया है और इसमें last जो device है वो है recall recall means बापस बुलाना अगर legislative assembly में कोई member elect हो गया तो जे लोग क्या करते हैं उनको बापस भी बुला सकते हैं अगर वो हमारे voting काम नहीं करता है तो to call बैता elected representative इसको ही कहते है recall की provisions तो इसमें वोटर के पास right होता है कि वो अपने representative को बापस बुला ले तो इस तरह जे फोट devices है जिसके जो स्वीजर लैंड की direct democracy है वो करती है तो direct democracy सिर्फ स्वीजर लैंड में ही क्यों prevail करी है तो इसके causes के है जिसके जे democracy है जिर्फ स्वीजर लैंड में ही स्थ सेस है तो first one is law for democratic institution जो स्वीजर लैंड के paper है वो क्या करते है democracy को बहुत जादा पसंद करते है वो democracy के लिए कुछ भी sacrifice करने को त्यार है historical sport वो बहुत time से जो democracy है इसकी institution को accept करते आ रहे है वो 13th century से ही black democracy है इसको अपनाते आ रहे है high rate of literacy वहाँ पर hundred percent literacy है जिस वज़े से black democracy proper work कर बाती है absence of reserved party system लोग है लोग को reserved party system से कोई मेनिक नहीं है वो भी party system के लिए neutral है जैसे Swiss political system neutral है वैसे लोग भी बहुत ज्यादा neutral है social and economic equalities जो Switzerland है इसमें बिल्कुल भी inequalities prevail नहीं करती society के लेवल पर भी economic के लेवल पर भी जब हमने इसकी introduction के लिए हमने चेहीं कहा था कि Switzerland most equitable distributed country है and small size of the country country का size बहुत छोटा है और population भी 8 million के approximate है and last is Swiss policy of neutrality Swiss log है वो neutral लेना है prefer करते हैं कि इस तरह वहां पर track democracy है वो अच्छी से successful रह सगी है तो आज हमने इसकी devices है और go this है जी कि आप next session में करेंगे merit and de-marriage of track democracy आप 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 हुआ आप लेका आप आप लाग होगा गरापी विप्या देन पॉस्कित कि नहीं कमें गुम्ण बग्प and विडियो चलविता प्रिसलागा आप लेड़ियो प्रिसलागा थैंग आप एवाड़ी आप लुट हम आप आप लेगे झाल झाल